आज के लेक्चर में हम चैप्टर 19 ट्रिग्नोमेट्री की एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 19b का हमें सेकंड पार्ट से सॉल्व करना है सेकंड पार्ट का हम 1 to 4th question कर चुके हैं 5th question है हमारा cos square 20 degree plus sin 20 degree cos 70 degree plus tan 34 degree upon cot 56 degree यहाँ पर question में है without using trigonometric table बीना trigonometric table के use किये हमें इस question को सॉल्व करना है देखिए यहाँ पर यह है हमारा cos square 20 degree plus sin 20 cos 70 अब यहाँ पर देखिए अगर हम इन दोनों को add करें 90 आ रहा है add करने क्या रहा है 90 90 आ रहा है और इधर sin है इधर cos है formula complementary angle का sin theta is equal to cos 90 minus theta और cos theta क्या हो जाता है sin 90 minus theta देखिए दो एंगल का sum अगर 90 degree है तो हम क्या लगाएंगे complementary angle और क्या देखना है sin cos में change होता है cos sign में मतलब हम इन दोनों को change कर सकते हैं हम क्या कर सकते हैं चाहे हम इसको sign यह sign वाला है इसको cos में कर दे या cos वाले को sign में कर दे अब हमें देखिए करना किसमे है यह question में ही दिया है कि हमें किसमे convert करना है हम इस sign वाले को इस formula से cos में बदल देंगे या cos वाले को sign में बदल सकते हैं दोनों formula हमें पता है हम करें किसको किसको solve करें देखिए question में यहां लिखा है cos square 20 degree क्या लिखा है cos square 20 degree अब किसी के उपर square लगा हो sign का square, tan का square square अगर लिखा हो तो हम square वाला जो first lecture है वहाँ पर बताए है न trigonometric identities वाला तो यहां square है अब इस से related जो formula था वो याद आना चाहिए क्या formula था sin square theta plus cos square theta is equal to 1 अगर cos दिया है यह मिल जाए तो दोनों का add 1 होता है यहां cos square है अगर इधर sin square 20 हो जाए cos square 20 है अगर इधर sin square 20 हो जाए तो दोनों का add 1 हो जाएगा इस formula से समझ में आ रहा है तो हम क्या करने की कोशिश करेंगे इधर cos है तो हम इस वाले को sin में बदलने की कोशिश करेंगे देखिए यहां पर है हमारा cos square 20 डिली प्लस यह क्या है sin 20 इसको ऐसे ही लिखते cos को change करना है cos को यह है cos को हम change कर सकते हैं sin में क्या लिखा है cos 70 cos 70 थीटा की जगे क्या है 70 इधर sin 90 और थीटा की जगे क्या है 70 यह हो गया 70 cos 70 की जगे क्या लिख सकते हैं sin 90 माइनस 70 यह हो जाएगा यह हो गया इधर यह प्लस है अब देखिए यहां पर दोनों को add करेंगे 6, 4, 10 5, 3, 8, 1, 9 दोनों को add किया क्या आया यह 90 डिगरी यानि complementary angle है और 10 दिया है cot दिया है cot 10 में change होता है 10 theta is equal to cot 90 minus theta तो किसी एक को हम बदल लेते हैं 10 वाले को अगर बदलेंगे क्या है theta की जगे 34 है theta की जगे 34 डिगरी है cot 90 minus theta की जगे 34 यह हो गया इसको उठा कर यहां रखते हैं 10 34 की जगे यह रखेंगे cot 90 minus 34 upon cot 56 जितने question प्रैक्टिस करेंगे उतना इसली है सब solve हो जाएंगे यहां देखिए cos square है 20 degree plus sin 20 है फिर sin 90 minus 70 90 minus 70 क्या होता है 20 होता है माइनस कर लेते हैं क्या होता है 20 यहां पर 90 minus 34 क्या होगा 56 माइनस कर लीजी क्या रहा है 56 आ रहा है इसकी जगे हम क्या लिखेंगे 56 यह हो गया अब देखिए क्या है यहां पर sin 20 इंटू sin 20 देखिए दो चीज लिखी हुई है और बीच में कुछ नहीं है इसका मतलब dot है और इसका मतलब dot मतलब क्या होता है multiply में है divide तो है नहीं plus भी नहीं है minus भी नहीं है यहां पर दोनों की बीच में कुछ नहीं है इसका मतलब यह multiply में है sin 20 into sin 20, क्या हो गया, sin square 20, जैसे x into x, क्या हो जाता है, x का square दो बार है, दो यहां हो गया, sin 20 into sin 20, sin square 20, आया यह चीज, अब यहां पर देखिए, उपर, नीचे, सेम सेम, कट गया, क्या है, वन आ गया, यह फॉर्मूला, यहां पर है, क्या है फॉर्मूला, sin square theta, plus cos square theta, is equal to 1, cos square, यह 20, plus sin square, 20, इसकी जगह क्या आ जाएगा, इसकी जगह आएगा, 1, यहां पर पहले से 1 है, 1 plus 1 हो गया, 2, यह हो गया हमारा answer, समझ में आया, यह formula, cos square, 20, plus sin square, 20, is equal to, plus 1, यह 1 आ गया, plus 1, अब यहां पर देखिए, अगर यहां लिखा होता, cos square, 20, plus sin square, 70, माल लिजे लिखाया, तब यहां पर, cos square theta, plus sin square theta, 1, नहीं लिखेंगे, क्या ध्यान रखना, यहां अगर 20 है, तो यहां 20 हो, अगर यहां 70 है, तो यहां पर भी 70, यानि यह दोनों angle equal होने चाहिए, देखिए, यहां theta, यहां theta, यहां 20, यहां 20, तभी बनेगा यहां पर, यहां यह गलती मत करिएगा, cos square 20, plus sin square 71 हो जाए, तो यह गलत हो जाएगा, यह theta हमारा, यह angle हमारा equal होने चाहिए, आगे आएगे, इसे note कर लिजे, यह है हमारा 6th question, इसमें है 3 sign, 32 degree upon cos 58, plus 4, 10, 46 degree upon cos 44, minus 5, 6, 62 degree upon cos 28 degree, क्या करेंगे, पहले हम देखेंगे क्या यह complementary angle है, add करिए, 8 to 10, 1, 5, 3, 8, 90, यह हो गया हमारा complementary, add हो जाएगा, 6, 4, 10, 1, 4, 4, 8, 9, 90 हो गया, 8 to 10, 1, 6, 2, 8, 9, यह भी 90, यानि यह क्या हो जाएगे, complementary angle, अब sign cos में change होता है, ठीक है, 10 cot में, 6 cos 1 में, बहुत easy हो गया, यहां से देखिए, कट जाएगा, यह यह आपस में कट जाएगा, यह यह कट गया, यह यह, आएगा है अब 3 plus 4, 7, 7 minus 5, 2, 2 answer हो जाएगा, यहां पर अब solve करेंगे, cos है, sin है और cos है, दोनों ही complementary angle है, और दोनों में से किसी को भी अगर divide में हों, तो दोनों में से किसी को भी हम change कर लें, चाहे sign को cos में कर लें, या cos को sin में, किसी को भी change कर सकते हैं, यहां पर लिखाया है, sin, theta होता है, हमारा cos 90 minus theta, sin theta, cos 90 minus theta, यहां पर है sin 32, यह है, क्या हो जाएगा, cos 90 minus 32, theta की जगे 32 है, यहां रखे ने हम sin 32 की जगे, cos 90 minus 32, upon cos 58 degree, plus, next है हमारा, tan 46, हम उपर वाले को इचेंज कर लेते हैं, tan है, tan theta क्या होता है, tan हो जाएगा, cot में, cot हो गया, यहां theta, त्यहां हो जाएगा, 90 minus theta, यह है, complementary angle का formula, tan 46 है, क्या हो जाएगा, cot 90 minus 46, यहां theta की जगे 46 है, तो यहां पर भी theta की जगे क्या हो जाएगा, 46, यहां रखते हैं, tan 46 की जगे, cot 90 minus 46, यह हो गया, नेचे क्या लिखा हुआ है, cot 44 है, आगे है हमारा, minus 5, यहां क्या है, sec 62 upon cos 1, sec को हम cos 1 में, बदल लेते हैं, यहां पर इसको हटा दे, क्या है sec का formula, sec theta होता है, cos sec, 90 minus theta, यह होता है, क्या है यहां पर, sec 62, क्या हो जाएगा, sec 62 हो जाएगा, cos sec, 90 minus 62, इसके हां पर क्या है, 90 minus 62, लिखेंगे हम cos sec, 62, sec 62 की जाएगा क्या लिखेंगे, cos sec, 90 minus 62, अपन, cos sec, 28 degree, हो गया यह, अब क्या होगा, माइनस करते हैं, 90 minus 32, 58 होता है, हो गया, नीचे लिखा हुआ है, 58, प्लस, 4, 90 minus 46, क्या होता है, 44, यह हो गया, 90 minus 62, क्या है, 28 degree, अपन, cos sec, 28, हो गया यह, उपर नीचे, same, same, cancel, यहाँ पर भी cot 44, नीचे भी cot 44, यहाँ cos sec, 28, यहाँ cos sec, 28, कट गया है, क्या बचा, 3 plus 4, minus 5, 3 plus 4, 7, 7 minus 5, यह आ जाएगा हमारा 2, आ गया समझ में, नोट कर लिजिए इसको, इस question में है, 2, 10, 36, अपन, cot 54, प्लस, 3, cot 38, अपन, 10, 52, डिग्री, minus 2, sec 41, अपन, cos sec 49, क्या चेक करेंगे, क्या यह complementary angle है, एड करेंगे, एड करिए, 90 आ रहा है, एड करिए, 90, यहाँ पर भी 90, 90, 90 है, और 10 को cot में चेंज कर सकते हैं, cot को tan में, sec को कॉसिक में, यानि यह क्या है, complementary angle, और complementary angle, तो complementary angle का formula आना चाहिए, यहाँ पर हम direct solve कर सकते हैं, देखिए, 10 को हम cot में चेंज कर देंगे, यह कट जाएगा, cot को tan में, यह कट गया, sec को कॉसिक में, यह कट गया, 2 plus 3, 5, 5 minus 2, 3, यह हो जाएगा, यहाँ इसको हम, यहाँ क्या लिखा है, tan 36 degree, tan को हम cot में चेंज करते हैं, तो tan का formula क्या होता है, tan theta होता है, cot 90 minus theta, tan theta is equal to cot 90 minus theta, यहाँ पर लिखा हुआ है, tan 36, यानि theta की जगे क्या लिखा है, tan 36 degree, cot 90 minus, यहाँ थीटा की जगे 36, तो यहाँ भी theta क्या हो जाएगा, हमारा, 36 हो जाएगा, यहाँ tan 36 क्या आ गया, cot 90 minus 36, इसकी जगे हम यह लिख सकते हैं, cot 90 minus 36, यहाँ पर लिखते हैं, यह हो गया हमारा और नीचे है, cot 54 degree, प्लस, यह है 3, cot 38 degree, यह है, हम किसी को भी उपर और नीचे, numerator और denominator में जो है, इन में से हम किसी को भी change कर सकते हैं, जैसे cot को हम tan में कर दें, या तो tan को हम cot में, दोनों में से किसी को भी change कर सकते हैं, अब tan को ही हम कर लेते हैं, यहाँ पर फॉर्मूला है, हमारा tan थीटा, थीटा की जगे क्या है, 52 degree, यह हो गया, यहाँ हो गया cot, 90 माइनस थीटा की जगे, 52, पैन 52 क्या आगया हमारा, cot, 90 माइनस 52 degree, माइनस 2, सेक को हम कॉसेक में कलवर्ट करते हैं, सेक का फॉर्मूला क्या है, सेक थीटा is equal to, कॉसेक 90 माइनस थीटा, सेक थीटा क्या होता है, कॉसेक 90 माइनस थीटा, थीटा की जगे यहाँ क्या है, 41, यहाँ हो जायागा सेक 41 degree is equal to, कॉसेक 90 माइनस 41, थीटा की जगे 41, तो यहाँ पर भी थीटा की जगे 41 हो गया, सेक 41 क्या गया, कॉसेक 90 माइनस 41, यह हो गया, अपोन 90 माइनस 41 अपोन कॉसेक 49 डिग्री, यह हो गया, इसको सॉल्व करेंगे आगे, यह है 2, 90 माइनस 36, 54 हो जाएगा, यह हो गया, अपोन कॉट 54, फिर यहां पर है 3, कॉट 38 अपोन कॉट, यहां पर देखिए 90 माइनस 52, 38 हो जाएगा, यह हो गया, माइनस 2, कॉसेक है, कॉसेक 90 माइनस 41, 49 डिग्री, अपोन कॉसेक 49 डिग्री, यह हो गया, देखिए, कॉट 54 अपोन कॉट 54, सेम सेम है, कड़ गया उपर नीचे, यहां पर भी, और यहां कॉसेक 49 अपोन कॉसेक 49, क्या बचा, 2 प्लस 3 माइनस 2, 2 प्लस 3, 5, 5 माइनस 2, 3, 3 हो गया, हमारा इस कॉसेक का आंसर, क्या गया, 3, नोट कर लिजे इसको, इस क्वेशन में है हमारा, साइन 32 डिग्री, इन्टू, कॉस 58 डिग्री, प्लस, कॉस 32 इन्टू, साइन 58, अपोन में है, 10, 20 डिग्री, 10, 70 डिग्री, फर्स हम क्या चेक करेंगे, कि ये कॉम्प्लिमेंटरी एंगल है की नहीं, 32 और 58 को एट करिए, 90 आ रहा है, यानि ये कॉम्प्लिमेंटरी है, यहाँ पर इसको एट करेंगे, 2 और 8, 10, 5, 3, 8, 9, यानि 90 डिग्री ये भी हो गया और 70 और 20 ये भी 90 डिग्री यानि ये एंगल क्या है हमारे complimentary एंगल है, complimentary हो गया, sign और cos है, sign को cos में change कर सकते हैं, cos को sign में, tan को cot में change कर सकते हैं, by complimentary एंगल ये हो गया, यहाँ पर देखिए, sign 32 cos 58, cos 32 sin 58, ये लिखा हुआ है, यहाँ दोनों में से किसी एक को पहले हम change यहाँ है हमारा cos 58, cos theta, cos theta क्या होता है, sign 90 minus theta, ये होता है, क्या लिखा है cos 58 degree, ये हो गया, यहाँ क्या हो जाएगा, sign 90 minus 58 degree, cos 58 की जगर क्या लिखेंगे, sign 90 minus 58, ये हो गया sign 90 minus 58, प्लस, cos 32 sin 58 degree, अब देखिए, यहाँ पर है 10 20 degree, 10 20 degree, यहाँ 10 70, 10 किस में change होता है, cot में change होता है, tan theta is equal to cot 90 minus theta, दोनों में से, किसे एक को change कर लें, जैसे 70 को change कर लेंगे, तो क्या आएगा, is equal to cot 90 minus 70, यहाँ theta की जगे 70, तो यहाँ पर भी theta की जगे 70 आगे, 10 70 की जगे क्या लिखेंगे हम, यहाँ पर लिखेंगे cot 90 minus 70, यह हो गया, हम यहाँ change कर लेंगे, यहाँ पर यह हमारा भी बचा हुए है, क्या लिखा है, cos 32 और sin 58, यहाँ पर किसे change करना है, यह हमें आगे दिया हुआ है, देखिए, sin 32, sin 90 minus 58 क्या होगा, 90 minus 58, 32 हो जाएगा, यह हो गया हमारा, क्या आगया, sin 32 into sin 32, जैसे x into x क्या होता है, x स्क्वायर हो जाता है न, उसी तरीके से sin 32 into sin 32, यह हो जाएगा हमारा sin square 32, और square कहां लिखते हैं, यह जो n है न, इसके उपर लिखते, यहाँ पर कभी भी नहीं लिखेंगे जैसे यह sin 32 है यहाँ sin 32 के उपर square नहीं लगाना है कहा लगाना है square यह लगेगा हमारा यह n है n के उपर यह हो गया sin square 32 degree यहाँ पर 90 minus 70 20 हो जाएगा यह हो गया अब देखिए 1020 into cot 20 1020 into cot 20 formula first lecture में बताएं है 10 theta is equal to 1 upon cot theta 10 theta क्या होता है 1 upon cot होता है जैसे sin क्या होता है sin theta sin theta होता है 1 upon cos theta यहाँ पर 10 theta 1 upon cot theta यह हो गया 10 theta की जगे हम क्या लिखेंगे यह है हमारा tan 20 degree इधर है cot 20 degree 10 को हम cot में change कर लेंगे 10 20 यानि 10 theta is equal to 1 upon cot theta यहाँ हो गया अगर 20 तो यहाँ हो जाएगा 1 upon cot 20 यह theta यह theta यह 20 तो यह भी 20 यहाँ पर क्या हो जाएगा 1 upon cot 20 into cot 20 cot 20 cot 20 cancel क्या आगया हमारा 1 यह यहाँ पर क्या जाएगा 10 20 into cot 20 क्या आगया हमारा 1 आगया इसकी जगे हम लिखेंगे 1 हो गया यह अब देखिए sin square है इधर क्या हो जाए अगर इधर cos square हो जाए तो हमारा formula बन जाएगा sin square theta plus cos square theta is equal to 1 तो अब हमें यह पहले वाला ही आगे वाला ही हमें हिंट दे रहा है कि हमें क्या change करना है cos square में change करना है cos दिया है इसको भी cos में change कर लेंगे यह है ना यहाँ पर क्या करेंगे इसको भी change कर लेंगे हम cos में cos क्या लिखा है और यहाँ पर sin का formula क्या हो जाएगा sin theta is equal to cos 90 minus theta sin 58 है इसको cos में change करना है इसलिए यह formula लिये है क्योंकि sin को हम यहाँ पर cos में convert कर सकते हैं sin 58 degree is equal to cos 90 minus 58 degree क्या हो जाएगा? sin 32 degree plus cos 32 degree sin 58 क्या हो गया? cos 90 minus 58 degree यह हो गया नीचे है हमारा 1 90 minus 58 क्या हो जाएगा? 90 minus 58 हो जाएगा 32 यह क्या हो जाएगा हमारा? यह हो गया 32 degree अब cos 32 into cos 32 क्या हो जाएगा? cos square 32 सेम सेम है न दोलो? x into x हो जाता है x square उसी तरीके से cos 32 into cos 32 cos square 32 square लगाएंगे इस s के उपर यहां से देखिए हमारा formula आ रहा है sin square theta plus cos square theta यह है formula sin square theta plus cos square theta is equal to 1 अगर first lecture पढ़े हैं तभी यह solve कर पाएंगे इसका formula महाँ पर क्या है? sin square theta plus cos square theta is equal to 1 theta की जगे 32 theta की जगे 32 यह और cos 32 क्या आ गया? 1 इसकी जगे आ गया 1 1 upon 1 यानी 1 हो गया हमारा answer answer क्या आ गया हमारा 1 समझ में आ गया इचीज? note कर दीजे 9th question है हमारा cos 44 into cos 46 sorry cos 44 into cos x 46 plus tan 30 into tan 60 minus under root 2 cos 45 plus tan square 60 44 और 46 add करेंगे क्या आया? 90 यानी यह हो गया हमारा complementary complementary हो गया 30, 60, 90 complementary यहाँ पर हम cos को किसमें change कर सकते हैं? sin में change करते हैं cos theta क्या होता है? sin 90 minus theta यहाँ क्या लिखा हुआ है? 44 यहाँ हो जाएगा cos 44 इसको हम क्या करेंगे? दोनों क्या है? complementary angle यानी हम tan को cot में change कर सकते हैं cot को tan में tan theta is equal to cot 90 minus theta यह है हमारा formula यहाँ लिखा है 10 30 degree यहाँ क्या हो जाएगा? cot 90 minus 30 degree क्या हो जाएगा? 10 30 है cot 90 minus 30 10 30 की जगे cot 90 minus 30 degree यहाँ लिखा हुआ है 10 60 degree minus under root 2 cos 45 plus इसको हटा दे 10 square 60 degree इसको अभी यही पर लिखा रहन देते हैं यह इधर फैले solve करेंगे 90 minus 44 यह हो जाएगा हमारा यही पर कर ले 90 minus 44 हो जाएगा 46 90 minus 30 60 हो जाएगा यह हो गया यहाँ तक कर लिए अब आते हैं हम trigonometric relation में इनका relation क्या होता है? इनका relation है अगर sin theta है वो हो जाएगा 1 upon cos theta पैन हो जाएगा हमारा 1 upon cos theta यह हो जाता है यहाँ लिखा है sin 46 sin 46 क्या हो जाएगा? 1 upon cos 46 समझ में आ रहा है यह क्या हो जाएगा? cos 46 sin 46 क्या होता है? 1 upon cos में यानि 1 upon cos 46 इन्टू इन्टू cos 46 डिग्री 1 upon cos 60 माइनस अंडर रूट 2 cos 45 प्लस tan square 60 डिग्री हो गया यह? अब देखिए यह और यह कैंसिल यहां से आया 1 प्लस कॉट कॉट कैंसिल यह आ गया 1 आया यहां पर यह दोनों अपस में कट गए 1 बचा यह दोनों अपस में कट गए 1 बचा यहां पर क्या है? अंडर रूट 2 cos 45 प्लस tan square 60 डिग्री यहां तक समझ में आया अब हमीं क्या करना है? इधर इसको change करना है कैसे कर सकती है? देखिए यहां है cos 45 डिग्री यहां पर 1 प्लस 1 यह हो गया 2 माइनस अंडर रूट 2 अब देखिए यह हम आगे पढ़ेंगे cos 45 क्या होता है? cos 45 होता है root 2 cos 45 की value होती है root 2 अभी यहां पर देख लीजे आगे हम पढ़ेंगे इसका 1060 डिग्री होता है 1060 होता है under root 3 1060 यह होता है मारा 1060 डिग्री होता है under root 3 यहां पर लिखेंगे under root 3 और यह है square 2 माइनस अंडर root 2 इंटू अंडर root 2 2 हो गया प्लस अंडर root 3 का square क्या हो जाएगा अंडर root 3 इंटू अंडर root 3 3 आ जाएगा 2 और 2 cancel आंसर हो गया हमारा 3 क्या हो गया 3 हो गया समझ में आ गया यह नोट कर लीजे यहां से हमारा second part complete हो गया अब next lecture में हम third part से start करेंगे Thank you for watching this lecture